राम राम, नमस्ते, कैसे हो आप सब? आज मैं आपको एक सूट में kurta patti लगाना बताऊंगी। ये देखो, ये हमने आगे वाले पल्ले में इसकी चौड़ाई ले ली पौना तीन इंच, और ये देखो इसकी लंबाई भी हम इतनी लेंगे पौना तीन इंच, और ये इसमें बटन पट्टी लगाएंगे उसकी लंबाई हम सात इंच लेंगे, ठीक है। तो इसकी हम अब कटिंग करेंगे। और ये बटन पट्टी की लंबाई आप आठ नौ जितना आप अपने हिसाब से ले सकते हो। मैंने इसमें सात इंच ही ली है। और अब हम इसको देखो इस प्रकार से काटेंगे। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें और लाइक, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और कमेंट करके बताएं कि हमें, हमारी वीडियो आपको कैसी लगी। ये देखो इस प्रकार से हम इसको कपड़े को सीधा रखते हुए हम आपको बटन वाली और ये काज करने वाली पट्टी दोनों लगाना बताएंगे बिल्कुल आसान तरीके से। ये देखो हमने इसकी चौड़ाई ली है डेढ़ इंच, ये फोल्ड में डेढ़ इंच है तो इसको हम खोलेंगे तो ये होगी हमारी तीन इंच, ठीक है। ये हमने इस प्रकार से फोल्ड करके प्रेस करके बिल्कुल अच्छे से जचा लिया हमने इसको। और देखो आप ये देखो इस प्रकार से सूट को सीधा रखने के बाद और जो हमारा उल्टे हाथ की साइड पट्टी है उसको देखो उल्टी साइड रखते हुए इस प्रकार से हम इसमें सिलाई लगाएंगे। ये हमारा इसमें हमारा अंदर की साइड मार्जिन आधा इंच का होएगा, आधा इंच का मार्जिन इस पट्टी में, आधा इंच का दूसरी पट्टी में, तो एक इंच की जो हमारी पट्टी बढ़ के तैयार होएगी तो वो हमारी पूरी कवर हो जाएगी इसमें। ये देखो आधा इंच हमने कपड़े में मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई लगा ली। यहाँ पे हम अच्छे से पक्का करके मशीन को उतारेंगे। और ये देखो हमने यहाँ से पक्का करते हुए मशीन को उतारे और एक्स्ट्रा धागे हमने काट दिए। और ये देखो यहाँ जो आधा इंच का हमने मार्जिन लिया उसमें इस प्रकार से कट लगाना है। और ये देखो अब कपड़े को हम सीधा करते हुए, ये बिल्कुल सिंपल और आसान तरीका है। और ये बंद गला है, ये देखो। और अब इसमें फोल्ड भी हम अंदर की साइड आधा इंच ही करेंगे। जो हमारी पट्टी बन के बिल्कुल तैयार होएगी वो एक इंच की तैयार होएगी इसमें। ये देखो इस प्रकार से आधा इंच अंदर की साइड फोल्ड करते हुए और ये इस प्रकार से पलटते हुए ये बिल्कुल सफाई से पट्टी बन के तैयार होती है।
ये देखो इस प्रकार से आप नाप के और जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम अंदर की साइड दबाते हुए, वैसे हमारा इसमें आधा इंच ही एक्स्ट्रा कपड़ा लिया था हमने। ये देखो इस प्रकार से हम इसमें सिलाई लगाएंगे। सिलाई बिल्कुल कपड़े के किनारे के ऊपर लगानी है। ये देखो ये हमने इसमें पूरे पे सिलाई लगा ली। अब हम इसमें दूसरी पट्टी लगाना बताएंगे। ये देखो इसमें आप ध्यान से देखना, ये हमारी चौड़ाई है चार इंच और ये देखो इस प्रकार से हम एक इंच फोल्ड करेंगे, फिर ये इसी को दो बार करेंगे और जो ये हमारा ये देखो इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। ये हमारी चार इंच की पट्टी थी, आप इस चीज़ का आप ध्यान रखना। और इसी गले पे जो ऊपर खड़ी वाली कॉलर लगती है वो इसी गले पे लगती है। और ये देखो और ये पट्टी हमने तैयार कर ली। और देखो आप हम किस प्रकार से इस पट्टी को लगाएंगे। ये देखो हमने सूट उल्टा करके रख लिया और ये जो आधा आधा इंच का मार्जिन लिया था उसको इस प्रकार से रखते हुए हम सिलाई लगाएंगे। ये देखो आप इस प्रकार से हम इसको रखेंगे और इस पे ये देखो ये हमारा आधा आधा इंच का मार्जिन है लिया था हमने, जो कपड़े को एक एक इंच दो बार फोल्ड किया था वो वाली पट्टी को हम इस प्रकार से रखेंगे। और ये देखो इस प्रकार से हम इसको सिलाई लगाने के बाद ऊपर की साइड सीधे साइड हम इसको किस प्रकार से पलटेंगे। ये देखो अब हम इस सूट को सीधा करेंगे और आपको दिखाएंगे ये हम किस प्रकार से इसको हम तैयार करेंगे। और ये आधा इंच का जो हमने मार्जिन लिया था उसको इस प्रकार से काटेंगे। और अब हम इस पट्टी को ये देखो इस प्रकार से, ये पट्टी हमारी पहले से ही तैयार है, हमने आपको सिलाई लगा के दिखाया था। ये देखो इस प्रकार से आप हम अब हम इसमें एक हमारे पास बिल्कुल ये बारीक सी लेस है, हम ये लगाएंगे। इससे बिल्कुल हमारे रे, कुर्ता रेडीमेड कुर्ते की तरह ही लगेगा। ये देखो इस प्रकार से हम इसको जचाते हुए सिलाई लगाएंगे। ये हमने बिल्कुल यहाँ तक, जहाँ तक हमारा ये सात इंच है वहाँ तक हम सिलाई को लाके मशीन को रोकने के बाद ये देखो यहीं तक हम सिलाई लगाएंगे इसमें और इस कपड़े को अच्छे से सेट करेंगे। और जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम काटेंगे, नहीं तो यहाँ से हमारा सफाई से नहीं मुड़ेगा।
और इस वाले सूट की कटिंग की वीडियो हमने पहले डाल रखी है। बंद गले का तीरा कितना लेना है और आर्म होल की कितनी लंबाई चौड़ाई जितनी लेनी है, मैंने इसमें इसकी वीडियो डाल रखी है। आपको अगर देखनी है तो इसका लिंक मैं नीचे दे दूँगी। और ये देखो इस प्रकार से इसको अच्छे से सेट करते हुए, क्योंकि आधा आधा इंच हमने दोनों साइड से कपड़ा दबा दिया तो ये हमारी एक इंच की पट्टी तैयार हो गई। बिल्कुल अच्छी तरह से यहाँ सेट होएगी हमारी ये पट्टी। ये देखो इस प्रकार से सिलाई लगाते हुए और इसी सिलाई को हम वापस लेंगे। ये देखो हमने सिलाई लगा ली। अगर आपको इसमें कुछ समझ ना आए तो कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हो। ये देखो इस प्रकार से हम इसी सिलाई को वापस लेंगे एक बार और इस लेस की साइड से हम इसको सेट करेंगे। ये देखो ऊपर से ये हमारी बिल्कुल तैयार है और ये वाली सिलाई हम, ये जो हमारी एक्स्ट्रा लेस है इसको हम काटेंगे। ये देखो ये एक्स्ट्रा लेस है जो हमारी, इसको हम काटेंगे। आप इस लेस की जगह पे पैंट के कपड़े की यहाँ पे आप पाइपिंग भी लगा सकते हो। और इस पट्टी के ऊपर आपको जो आप पैंट डालो उसके कलर के बटन बनवा के भी आप इस पट्टी के ऊपर लगा सकते हो। ये बहुत सुंदर लगते हैं इस पट्टी के ऊपर बटन। और अंदर की साइड इसमें हुक लगा सकते हो, ऊपर फैंसी आप इसमें बटन लगा सकते हो। और ये देखो इस प्रकार से हम इसमें, और यहाँ से मैंने ये सीधा ही मोड़ा है। आप चाहो तो थोड़ा सा ऐसे तिरछा सा जो मोड़ते हैं इस प्रकार भी आप सिलाई इसमें लगा सकते हो। और यहीं पे हम इसकी सिलाई को, जहाँ पे हमारा जोड़ था वहीं पे हम इसको, ये देखो इस प्रकार से हम पक्का करके छोड़ेंगे। आपको अगर कम खुला रखना है तो अब सिलाई आप ऊपर तक लगा सकते हो, लेकिन हम इसमें हम इसमें इतने ही खुला रखेंगे। और ये देखो आप, हमारी ये बटन पट्टी लग के कितनी अच्छी तैयार हुई है। और अब हम इस पर बटन लगाएंगे, बटन हम इसमें बाद में लगाएंगे। ये हमारा गला बिल्कुल बनके तैयार है।